हाय गाइस, बीएससी नर्सिंग का नंबर वन चैनल Study Medium में आप सभी का स्वागत है। तो आज हम आप लोगों के साथ एक इम्पोर्टेंट अपडेट को शेयर करने वाले हैं जो कि बिहार पारामेडिकल एग्जाम के रिगार्डिंग रहने वाला है। इसका जो 2024 में है वो एग्ज़ाम कब तक होगी, इसका फॉर्म कब तक आएगा, क्या इस साल सिलेबस पेपर पैटर्न चेंज होने वाला है, इसका कट ऑफ क्या रहेगा, इस फॉर्म को कौन-कौन से स्टूडेंट भर सकते हैं, और साथ में आपको ये भी बताने वाली हूँ कि इसकी तैयारी आप कहाँ से करोगे ताकि 100% सिलेक्शन हो जाए। तो सभी डाउट को क्लियर करने वाले हैं आज के इसी वीडियो में। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। ये जो एग्ज़ाम होता है बिहार पारामेडिकल का, ये दो टाइप के होते हैं, एक PM और दूसरा PMM। ओके, PM का जो एग्ज़ाम होता है वो ट्वेल्थ लेवल का होता है, यानी अगर आप ट्वेल्थ पास आउट हो तो आप paramedical यानी PM एग्ज़ाम को भर सकते हो। और ये जो PMM का एग्ज़ाम होता है वो टेंथ लेवल का होता है, यानी आप टेंथ पास हो तो आप PMM का फॉर्म भर सकते हो। ओके, यदि आप ट्वेल्थ पास आउट हो तो दोनों फॉर्म को भर सकते हो। ओके, इस फॉर्म को भरने के लिए जो मिनिमम एज होती है वो सेवनटीन ईयर्स होता है। ओके, और मैक्सिमम एज थर्टी फाइव होता है, तो ही आप इस फॉर्म को भर सकोगे। तो अब हम आते हैं कि इस फॉर्म को भरने की फ़ी क्या लगती है। तो अगर आप यूआर कैटेगरी से या ओबीसी कैटेगरी से या ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपका फॉर्म भरने का जो फ़ी है वो वन थाउजेंड लगेगा। यदि आप एससी या एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपको फाइव हंड्रेड रुपीज़ लगेंगे फॉर्म भरने के चार्ज। ठीक है, तो अब इस फॉर्म को भरने के बाद आपको एक एग्ज़ाम देना पड़ेगा। तो उस एग्ज़ाम का पैटर्न क्या रहता है, तो आइए अब हम इसकी बात करते हैं। तो इस एग्ज़ाम में बिहार पारामेडिकल के एग्ज़ाम में टोटल नाइन्टी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्वेश्चन बहुत ही आसान होता है, सिंपल रहता है, जिसमें से साइंस से आपका साइंस के अंडर फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, इससे आपको 25 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और हिंदी से आपका 15 क्वेश्चन रहता है, इंग्लिश से आपका 15 क्वेश्चन रहता है, जीके से आपका 20 क्वेश्चन रहता है और मैथ से आपका 15 क्वेश्चन रहता है। इस तरीके से टोटल आपका 90 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो जितने भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो सारे टेंथ लेवल का ही क्वेश्चन रहता है, चाहे आप paramedical का फॉर्म भरे हैं या PMMM का, यानी paramedical और PMM का, आपको टेंथ लेवल का ही क्वेश्चन पूछा जाएगा। मतलब बहुत ही आसान क्वेश्चन रहता है। इसमें पूरे 90 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिसमें से हर एक क्वेश्चन पे आपको 5 मार्क्स मिलेगा। सो ये जो एग्ज़ाम होती है 450 मार्क्स की होती है, इसका फुल मार्क्स 450 रहता है। ओके, मोस्ट इम्पोर्टेंट बात, इस एग्ज़ाम में क्या कोई नेगेटिव मार्किंग रहता है? तो इस एग्ज़ाम में कोई भी नेगेटिव मार्किंग जो होती है वो नहीं रहती है। ओके, तो आप 90 में 90 क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकते हो। तो अब हम आते हैं इसका पेपर लैंग्वेज पे। तो इसका जो पेपर का जो लैंग्वेज होता है वो बाइलिंगुअल होता है। हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में आपको पेपर देखने को मिलेंगे। ओके, तो इस एग्ज़ाम का टाइमिंग क्या रहता है? तो इस एग्ज़ाम का जो टाइमिंग होता है दो घंटा पंद्रह मिनट, यानी दो घंटे पंद्रह मिनट में आपको 90 क्वेश्चन सॉल्व करना होगा। तो अब मैं आपको बता दूं कि अगर सरकारी कॉलेज में सीट चाहिए तो कितना नंबर लाना होगा। तो इसमें आपका दो पोस्ट होता है, एक जीएनएम एक एएनएम। ओके, दोनों ही अलग अलग होते हैं। जीएनएम तीन साल का कोर्स होता है, एएनएम दो साल का कोर्स होता है। ओके, तो अगर आपको जीएनएम में सीट चाहिए तो आपको 450 में 250, मिनिमम 250 तो लाना ही पड़ेगा, तभी आपको जीएनएम में सीट मिलेगी। अगर आपका मार्क्स 200 रहता है तो आपको एएनएम में सीट मिलेगी, क्योंकि एएनएम का कट ऑफ दो सौ जाता है और जीएनएम का कट ऑफ 250 जाता है। ओके, तो मिनिमम आपका कट ऑफ ये रह गया। ओके, सीट तो बहुत ही ज़्यादा है जीएनएम की। अगर बात किया जाए तो जीएनएम में लगभग 2130 सीटें हैं, इक्कीस सौ तीस सीटें हैं जीएनएम में, और एएनएम में 758, ये लगभग सीटें हैं। सीट बहुत ही ज़्यादा रहता है, इतने में आपको आराम से सीट मिल जाएगी। तो अब हम बात करते हैं कि अगर इस एग्ज़ाम में सिलेक्शन हो गया, जब आपका कॉलेज में एडमिशन होगा तो उसमें भी कुछ फ़ी लगती है। अगर आपका सिलेक्शन गवर्नमेंट कॉलेज में हुआ हो तो बहुत ही कम फ़ी में हो जाएगा। गवर्नमेंट कॉलेज जो होती है वो 17 है और प्राइवेट कॉलेज 22 है पूरे बिहार में। अगर आप प्राइवेट में जाते हो तो बहुत ही ज़्यादा फ़ी लगेगा। गवर्नमेंट कॉलेज की जो फ़ी होती है वो फिफ्टी थाउजेंड पर ईयर लगेगा, यानी दो से ढाई लाख में आपका कंप्लीट हो जाएगा। अगर वही आपका प्राइवेट कॉलेज की बात करें तो पाँच से छः लाख आपको लग जाएंगे कोर्स कंप्लीट होने में। यदि आप थोड़ा सा भी मेहनत करते हो तो आपको बहुत सस्ते में कोर्स कंप्लीट हो जाएगा। ओके, तो आप मेहनत में अभी से लग जाइए, अभी से तैयारी कीजिए। तो अब इसकी बात करते हैं कि इसका जो फॉर्म है 2024 में वो कब आने वाला है। तो इसका जो फॉर्म है वो अप्रैल तक आएगी। अगर आपका फॉर्म अप्रैल में आ गया तो इसकी जो एग्ज़ाम है वो मई से जून तक में ले लिया जाएगा। ओके, तो आप अभी से तैयारी में लग जाइए, तभी आपका सिलेक्शन हो पाएगा। तो इसकी तैयारी आप कहाँ से करोगे ताकि गवर्नमेंट कॉलेज में सिलेक्शन हो जाए?
आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, या फिर आप प्ले स्टोर में जाके सर्च कर सकते हो Study Medium. यहाँ पे आपको एक 10,000 Objective Question का क्वेश्चन बैंक दिखेगा, जो PM और PMM दोनों के लिए बेस्ट रहेगा। इसमें आपका ऑल subject के क्वेश्चन इंक्लूड रहेंगे और मोस्ट इम्पोर्टेंट पिछले 15 साल में जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं, Previous Year Question, सभी को इसमें इंक्लूड किया गया है और ज़्यादा जो रिपीटेड क्वेश्चन है उसको भी इसमें इंक्लूड किया गया है। आपके एग्जाम में टोटल 90 क्वेश्चन पूछे जाते हैं और यहाँ हम आपके लिए 10,000 Objective Question का क्वेश्चन बैंक लाए हैं। तो क्या आपको लगता है कि इससे बाहर भी क्वेश्चन पूछे जाएगा? बिल्कुल नहीं। तो आप जल्द से जल्द जाइए, हमारे Study Medium app को डाउनलोड कर लीजिए और आप हमारे क्वेश्चन बैंक को परचेज कर सकते हैं। अगर इस क्वेश्चन बैंक को परचेज करने में कोई प्रॉब्लम हो रही हो तो आप हमारे दिए गए helpline नंबर पे कॉल या व्हाट्सअप कर सकते हैं। ये क्वेश्चन बैंक मात्र आपको 199 में ही मिल जाएगा। आप डायरेक्ट helpline नंबर पे पेमेंट करके भी इस क्वेश्चन बैंक को ले सकते हो। अगर आपके पास पेमेंट करने का ऑप्शन नहीं है तो आप किसी और के थ्रू भी इस नंबर पे पेमेंट करवा के इस क्वेश्चन बैंक को एक्टिव करवा सकते हो। तो जल्द से जल्द जाइए सभी स्टूडेंट इस क्वेश्चन बैंक को परचेज कर लीजिए ताकि आपका भी जो सिलेक्शन है अच्छे से अच्छे गवर्नमेंट कॉलेज में हो पाए। तो जैसे ही आगे इस एग्जाम के रिगार्डिंग कोई अपडेट आती है तो सबसे पहले आपको इसी चैनल में वीडियो के माध्यम से मिल जाएगी। तो चैनल को SUBSCRIBE कीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।